नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे आईबी की वैकेंसी के बारे में। जी हाँ दोस्तों, intelligence bureau के अंदर आपकी बहुत बड़ी बम्पर भर्ती निकल चुकी है सिक्योरिटी असिस्टेंट के पदों पे और साथ में ही आपके एमटीएस के पदों पे वैकेंसी निकल चुकी है। दसवीं पास बारहवीं पास कैंडिडेट इस वैकेंसी के लिए आवेदन कर सकते हैं। पूरा डिटेल में आपको वैकेंसी की एजुकेशन क्वालिफिकेशन नोटिफिकेशन के जरिए आपको पूरी जानकारी देने वाले हैं। आवेदन कब से स्टार्ट होने वाली है वो भी हम आपको बताने वाले हैं। तो दोस्तों जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट है वीडियो को शुरू से लेकर के एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो चलिए दोस्तों अब यहाँ पे बिना किसी देरी के करते हैं वीडियो को स्टार्ट। तो दोस्तों ये रहा आपका आईबी की तरफ से निकाला हुआ ऑफिशियल नोटिफिकेशन। वैकेंसी आपके सिक्योरिटी असिस्टेंट एग्जीक्यूटिव और मल्टीटास्किंग स्टाफ के पदों पर भी निकल चुकी है। अब वैकेंसी में कितनी पोस्टें रहने वाली है, ऑल इंडिया लेवल की भर्ती रहेगी। आप चेक कर सकते हैं कि यहाँ पे जो आपके पर्टिकुलर स्टेट दे रखे हैं, सिटीज़ दे रखी है, सभी सिटीज़ में आपकी कितनी पोस्टें रहने वाली पूरा डिटेल में यहाँ पे बता रखा है। अगर टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज की हम बात करें तो दोस्तों आपको बता दूं कि यहाँ पे जो आपके सिक्योरिटी असिस्टेंट और एग्जीक्यूटिव के पद रहने वाले 1521 वैकेंसीज निकल चुकी है और एमटीएस की अगर हम बात करें तो 150 वैकेंसी आपकी रहने वाली है। ये वैकेंसी काफ़ी अच्छी है दोस्तों, ऑल इंडिया लेवल की रहने वाली है। ऑफिशियल वेबसाइट आपकी W W dot M H A dot G O V dot in रहने वाली है, या फिर आप यहाँ पे official portal W W dot N C S dot G O V dot in पर जाकर भी आवेदन कर सकते हैं। काफ़ी अच्छी वैकेंसी दोस्तों, इस वैकेंसी के लिए आवेदन ज़रूर कीजिएगा। अब आपको पूरी पोस्ट के बारे में बता देता हूँ, पे स्केल आपका क्या रहेगा वो भी हम बात कर लेते हैं। अगर हम बात करें सिक्योरिटी असिस्टेंट के पोस्ट के लिए तो आपका लेवल थ्री का पे स्केल रहने वाला है, इक्कीस हज़ार सात सौ से लेकर के उनसत्तर हज़ार सौ रुपये आपका पे स्केल रहेगा। अगर एमटीएस की बात करें तो लेवल वन का पे स्केल रहेगा अठारह हज़ार से लेकर के छप्पन हज़ार नौ सौ रुपये पर मंथ तक आपका पे स्केल रहने वाला है। काफ़ी अच्छी वैकेंसी दोस्तों, आपका यहाँ पे स्पेशल सिक्योरिटी अलाउंस बीस परसेंट आपका बेसिक पे के थ्रू आपको मिलने वाला है। इसेंशियल क्वालिफिकेशन की अगर हम बात करें तो आपको बता दूं कि मेट्रिकुलेशन पास, टेंथ पास यहाँ पे रखा गया है। इसके अलावा आपका यहाँ पे जिस स्टेट से आप आवेदन करना चाहते हैं वहाँ का आपका डोमिसाइल सर्टिफिकेट होना ज़रूरी है। साथ में लोकल लैंग्वेज का आपका नॉलेज होना ज़रूरी है। ये आपकी इसेंशियल क्वालिफिकेशन रखी गई है। दोस्तों एज लिमिट का क्राइटेरिया अगर हम देखें तो मैक्सिमम एज आपकी 27 साल रहने वाली है, मिनिमम एज आपकी 18 साल रहेगी। इसके अलावा एमटीएस के लिए मैक्सिमम एज आपकी 25 साल की रहने वाली है। अलग से एज रिलैक्सेशन का क्राइटेरिया आपको दिया जाएगा 5 साल का एस सी एस टी के कैंडिडेट्स के लिए, ओबीसी कैंडिडेट्स के लिए 3 साल का रिलैक्सेशन आपको दिया जाएगा। ये आपका एज रिलैक्सेशन हो गया। इसके अलावा भी बाकी की अदर डिटेल भी आपको बता देते हैं। तो दोस्तों स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन की अगर हम बात करें तो टीयर वन आपका कंडक्ट करवाया जाएगा, जिसमें general awareness, quantitative aptitude, numerical, analytical, English language और जनरल स्टडीज़ के आपके आने वाले हैं। वन फोर्थ मार्किंग आपकी होगी, नेगेटिव मार्किंग, एक घंटे का टाइम दिया जाएगा, सौ नंबर का आपका पेपर होने वाला है। टीयर टू आपका कंडक्ट करवाया जाएगा, डिस्क्रिप्टिव टाइप आपका पेपर होने वाला है। इसके अलावा पाँच सौ वर्ड आपके लोकल लैंग्वेज इंग्लिश या फिर जो भी या फिर ट्रांसलेशन के आपको दिए जाएंगे, एक पैसेज दिया जाएगा। चालीस नंबर का आपका होने वाला, एक घंटे का टाइम दिया जाएगा। ऐसे ही टीयर टू में पार्ट टू आपका होने वाला है, जिसमें स्पोकन एबिलिटी आपकी चेक की जाएगी। टीयर थ्री, टीयर थ्री की अगर हम बात करें तो इंटरव्यू या पर्सनल टेस्ट आपका कंडक्ट करवाया जाएगा पचास नंबर का।
ये आपका पूरा प्रोसेस मैंने बता दिया है। पाँच नवंबर से आपके आवेदन स्टार्ट होने जा रहे हैं, पच्चीस नवंबर आपकी लास्ट डेट रहने वाली है। तो जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट है लास्ट डेट से पहले पहले आवेदन कर लीजिएगा। एप्लीकेशन फ़ीस की अगर हम बात करें तो आपको बता दूं कि यहाँ पे जो एप्लीकेशन फ़ीस आपकी पचास रुपये रहेगी, रिक्रूटमेंट प्रोसेसिंग चार्जेस साढ़े चार सौ रुपये रहने वाले हैं। अब आपकी यहाँ पे फीस की अलग अलग रहेगी, एस सी एस टी के लिए अलग रहने वाली है, बाकी अदर कैटेगरीज के लिए आपके अलग चार्जेस लगने वाले हैं। तो दोस्तों क्लोजिंग डेट आपके पच्चीस नवंबर, उसके पहले पहले आवेदन कर लीजिएगा। अब मिलेंगे आप नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ में, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।